Hello friends, I am Bhavini Mistry. Welcome to my channel HD Cooking House. आज आपके लिए मैं Lilva ki kachori की रेसिपी लेके आई हूँ। Lilva ki kachori मैं तुअर के दाने में से रेडी करने वाली हूँ। आज आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए और बेल आइकन भी जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आपको मेरी नेक्स्ट रेसिपी का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आइए हम ये रेसिपी बनानी शुरू करते हैं। ये रेसिपी बनाने के लिए मैंने ये 1 Bowl तुअर का दाना आता है, हरी तुअर, वो मैंने ले लिया है। आप उसको लीलवा भी बोल सकते हो। तो उसको मैं अभी मिक्सचर में ग्राइंड कर लेती हूँ। ये मिक्सर जार में मैं ये लीलवे का दाना को मैं इसके अंदर ऐड कर लेती हूँ और उसको मैं पीस लेती हूँ। ये दाने को मैं बारीक नहीं पीसूँगी, उसको मैं मीडियम ही रखूँगी। तो ये दाने को मैंने अच्छे से पीस लिया है। ये मैंने उसको दरदरा रखा है। ये हमारा बीच बीच में ये पूरा दाना भी है, जिससे हमारा ये रेसिपी का क्रंची टेस्ट आएगा। इसके लिए मैंने ये पूरा दाना बीच बीच में रखा है और दरदरा पीस के रेडी किया है। अभी इसको मैं साइड पे कर लेती हूँ। ये मैंने पैन लिया है, पैन को मैंने गरम कर लिया है। ये पैन में मैं 3 से 4 चम्मच जितना ऑयल ऐड कर लेती हूँ। ऑयल गरम हो जाए फिर बाद में मैं इसमें 1 चम्मच वाइट तिल आता है वो मैं ऐड कर लेती हूँ। ये मैं तिल रोस्टेड यूज़ कर रही हूँ, रोस्ट किया हुआ है, वो मैं 1 से 1.5 चम्मच जितना तिल ऐड कर लेती हूँ। 1 चम्मच किशमिश ऐड कर लेती हूँ। ये किशमिश को मैं थोड़ा फूलने दूँगी, फूल जाए फिर बाद में इसमें मैं आगे का इंग्रेडिएंट्स ऐड करूँगी। हमारी ये किशमिश अच्छे से फूल गई है तो इसमें मैं 1 चम्मच ग्रीन चिली पेस्ट ऐड कर लेती हूँ और अभी इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। हम इधर मीडियम आंच ही रखेंगे। ये मसाला को हम ग्रीन चिली पेस्ट को हम सौते कर लेंगे, जिससे हमारा ये मसाला बिल्कुल भी कच्चा नहीं लगेगा। अभी इसमें मैं 1/2 चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर लेती हूँ, 1/2 चम्मच धनिया पाउडर, टेस्ट अकॉर्डिंग सॉल्ट, 1 चम्मच कोकोनट पाउडर। कोकोनट पाउडर की क्वांटिटी मैं इधर थोड़ा ज़्यादा लूँगी। अभी ये सबको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। हमारा ये सब मसाला अभी सौटे हो गया है तो इसमें मैं पिसा हुआ तुअर का या फिर लीलवा का ये दाना ऐड कर लेती हूँ। इसके साथ मैं थोड़ा हरा धनिया, हरा लहसुन ऐड कर लेती हूँ और अभी इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। ये दाना मैंने कच्चा यूज़ किया है, इसके लिए मैं अभी इसको लीड करके 5 से 10 मिनट के लिए थोड़ी देर पकने दूँगी।
इसको मैं बहुत ज़्यादा नहीं पकाऊंगी, 5 से 10 मिनट के लिए ही मीडियम आंच पे ही पकाऊंगी। अभी ये 10 मिनट हो गई है तो मैं लीड ओपन कर लेती हूँ और आपको दिखाती हूँ हमारा ये दाना अच्छी तरह से पक के रेडी हो गया है। मैंने गैस बंद कर लिया। गैस बंद करने के बाद इसमें मैं 2 चम्मच शुगर ऐड कर लेती हूँ। बाद में शुगर ऐड करने से हमारा इसमें बिल्कुल भी नीचे चिपकेगा नहीं और हमारा इसमें पानी भी नहीं छूटेगा ज़्यादा। और इसमें मैं 1 चम्मच जितना नींबू का रस ऐड कर लेती हूँ। 1 चम्मच जितना मैंने नींबू का जूस ऐड कर दिया है। फिर बाद में मैं अभी इसको मिक्स कर लूँगी। आप इसमें और ड्राई फ्रूट ऐड करना चाहते हो तो कर सकते हो। ये हमारा अभी अच्छे से मिक्स हो गया है। तभी ये मिश्रण को मैं अच्छे से, बहुत ही अच्छी तरह से उसको ठंडा कर लूँगी। हम उसको ठंडा हो जाने के बाद ही इसको यूज़ करेंगे। तो मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ इसको। तो देखो मैंने ये एक बर्तन में निकाल लिया है। अभी इसको मैं अच्छे से ठंडा कर लेती हूँ। तो मैं सब साइड पे रख लेती हूँ उसको। मिश्रण ठंडा हो तब तक मैं आटा गूँथ के रेडी कर लेती हूँ दूसरी साइड पे। तो मैंने ये 1 बाउल मैदा लिया है। मैदा में मैं 1 चम्मच चावल का आटा ऐड कर लेती हूँ और 1 चम्मच गेहूं का आटा। ये दोनों हम मिक्स करेंगे तो हमारी ये बहुत ही खस्ता कचौरी बन के रेडी होगी। इसमें थोड़ा सा मैं सॉल्ट ऐड कर लेती हूँ। 1 से 1.5 चम्मच जितना मैं इसमें ऑयल ऐड कर लेती हूँ मोइन के लिए। अभी ये सब को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये 3 आटा हमने ऐड किया है जिससे हमारा ये कचौरी का बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा और हमारी ये खस्ता कचौरी भी बन के रेडी होगी। ये हमारा अच्छे से अभी मिक्स हो गया है। तो इसमें मैं थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करती जाऊंगी और उसका आटा गूंथती जाऊंगी। हम साथ में ही सब पानी ऐड नहीं करेंगे, हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी ऐड करेंगे। हम आटे को बहुत सॉफ्ट नहीं करना है, हम ज़्यादा सॉफ्ट कर देंगे तो हमारी ये कचौरी खस्ता बन के रेडी नहीं होगी। तो देखो मैंने ये आटा गूंथ को रेडी कर लिया है। अभी इसको मैं 5 मिनट के लिए सेट करने के लिए साइड पे रख लेती हूँ। तब तक मैं ये मिश्रण हमारा ठंडा हो गया है तो इसमें मैं थोड़ा थोड़ा पार्ट लेके उसकी गोलियां जैसे बना के रेडी कर लेती हूँ, जिसे हमारी ये हम कचौरी बनाते वक्त ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ये हम बना के आगे से रेडी कर लेंगे। तो देखो हम ऐसे ही मीडियम गोली बना के रेडी करेंगे। ऐसे ही मैं सब बना लेती हूँ। देखो मैंने ये सब बॉल्स बना के रेडी कर लिया है। अभी इसको मैं थोड़ा साइड पे कर लेती हूँ। अभी ये जो मैंने आटा गूँथ के रेडी किया है उसको मैं थोड़ा वापस मसल लूँगी और उसके छोटे छोटे लोए बना लेती हूँ। तो आटे में से थोड़ा थोड़ा पार्ट लूँगी और उसके मैं लोए बना लूँगी।
लोहे की साइज़ हम छोटी ही रखेंगे, मीडियम, उसको हम बहुत बड़ा नहीं करेंगे। ऐसे ही मैं सब लोहे बना के रेडी कर लेती हूँ। तो देखो मैंने ये सब लोहे बना के रेडी कर लिए हैं। अब ये लोहे को मैं बेल लेती हूँ। हम उसको पतला ही बेलेंगे, हम उसको बहुत ठीक नहीं रखेंगे। ठीक रखने से हमारे ये पूरी हम ठीक रखेंगे तो हमारी ये कचौरी का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा, हमारी ये कचौरी थोड़ी फीकी लगेगी। इसके लिए मैं उसको पतली ही बेल रही हूँ। तो देखो मैंने ये पूरी बेल के रेडी कर ली है। तभी इसमें मैं ये बॉल्स रख लूँगी। थोड़ा थोड़ा पार्ट लेके ऐसा मैं करती जाऊँगी और उसकी कचौरी बनाती जाऊँगी। तो देखो ये स्टेप तक आ जाए, फिर बाद में हम बीच में से उसको थोड़ा प्रेस करेंगे और इसमें हमारा ये जो ज़्यादा वाला पार्ट आया वो हम निकाल लेंगे। ज़्यादा वाला मैंने ये लोहे को तोड़ लिया है। अभी इसके मुंह पे से मैं ऐसे बंद कर लूँगी और उसको वापस मैं ऐसे राउंड घुमा के अच्छे से सेट कर लेती हूँ। तो देखो हमारा ये कितना अच्छी तरह से सेट हो गया है। तो देखो मैंने ये सब कचौरी बना के रेडी कर ली है। तभी इसको मैं डीप फ्राई कर लेती हूँ। आप ऐसे ही उसको स्टोर भी कर सकते हो 2-3 दिन के लिए। डीप फ्राई करने के लिए मैंने ये पैन लिया है। पैन को मैंने गरम करके इसमें ऑयल ऐड कर लिया है। ऑयल को भी मैंने अच्छे से गरम कर लिया है। तभी ये मैं एक एक करके सब कचौरी डीप फ्राई करूँगी। अभी इसमें मैं सेमी फ्राई करूँगी पहले, फिर बाद में वापस मैं डीप फ्राई करूँगी। अभी इसको मैं टर्न कर लेती हूँ। हम इसको 2 बार फ्राई करेंगे, जिससे हमारा ये कचौरी बहुत ही खस्ता बन के रेडी होगी। इसके लिए मैं उसको 2 बार फ्राई करूँगी। 2 बार फ्राई करने से हमारा ये कचौरी बिल्कुल क्रिस्पी भी होगी। ये कचौरी सेमी फ्राई रेडी हो गई है, तो इसको मैं निकाल लेती हूँ और उसको मैं पहले अच्छे से वापस ठंडा कर लेती हूँ और फिर बाद में वापस मैं उसको डीप फ्राई करूँगी। तो मैंने ये सेमी फ्राई कर ली है, तो निकाल लेती हूँ। हमारी कचौरियाँ ठंडी हो गई है, तो मैंने वापस ये ऑयल को गर्म कर लिया है। तो एक एक करके मैं ये सब कचौरियाँ इसमें ऐड करती जाऊंगी और उसको मैं डीप फ्राई कर लूँगी।
ये डीप फ्राई भी हम मीडियम आंच पे ही करेंगे। अभी हमारी ये एक साइड से हो गई है तो इसको मैं टर्न कर लेती हूँ और दूसरी साइड से भी ऐसा ही लाइट गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए तब तक मैं उसको डीप फ्राई कर लेती हूँ। हमारी ये बहुत ही क्रिस्पी एंड खस्ता बन के रेडी हुई है ये कचौरी। तो अभी हमारी ये डीप फ्राई हो गई है तो मैं इसको निकाल लेती हूँ। ये हमारी कचौरी का इतनी अच्छी स्मेल आ रही है कि आपको खाने का मन हो जाए, इतनी बढ़िया हमारी ये कचौरी बन के रेडी हुई है। ये Lilva ki kachori हमारी रेडी हो गई है। इसको मैंने ग्रीन चटनी के साथ सर्व किया है। ग्रीन चटनी की रेसिपी आपको देखनी है तो मेरे इनबॉक्स में जाके आप देख सकते हो। हमारी ये टेस्टी एंड टेस्टफुल ये कचौरी बन के रेडी हो गई है। वाह, हमारी ये कितनी अच्छी कचौरी दिख रही है। आज आपको मेरी ये कचौरी की रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। और हाँ, आप मेरी ये रेसिपी पहली बार देख रहे हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए और बेल आइकन भी जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आपको मेरी नेक्स्ट रेसिपी का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you for watching my video. Thank you.